हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर मैं सिद्धार्थ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने channel में car sathi में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं यहां पर Vitara Brezza और Hyundai Venue, इन दोनों गाड़ियों में से कौन सी गाड़ी ज़्यादा बेहतर है। इन दोनों ही गाड़ियों को हम कंपेयर करने वाले हैं। दोनों गाड़ियों के top end trim automatic variants को हम कंपेयर करेंगे। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह अगर आप इस channel पर नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों channel को फटाफट सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको बताते हैं कि दोनों ही गाड़ियों के कौन से वेरिएंट्स मैंने यहाँ पर चूज़ कर रखे हैं। तो Venue के लिए SX Plus Turbo DCT जो वेरिएंट आता है वो मैंने यहाँ पर चूज़ किया है। और वहीं पर Brezza की बात करें तो, अ, ZXi plus dual tone automatic को मैंने चूज़ किया हुआ है। अब बात करते हैं यहाँ पर दोनों गाड़ियों के ऑन रोड प्राइसेस के बारे में। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा कॉम्पिटिटिव रखी गई हैं, जहां पर आपको Venue के लिए तेरह लाख छियालीस हज़ार रुपये देने पड़ते हैं। वहीं पर, अ, आपकी जो Brezza है उसके लिए आपको बारह लाख चौरानवे हज़ार रुपये यानी कि तकरीबन तेरह लाख रुपए देने पड़ते हैं। तो यहाँ पर देखा जाए तो तकरीबन पचास पचपन हज़ार रुपये का डिफरेंस है दोनों गाड़ियों में। तो ये पचास पचपन हज़ार का डिफरेंस जो है वो आगे चल करके किस तरीके से, अ, यहाँ पर प्ले करता है अपना रोल, ये देखने वाली चीज़ है। दोनों गाड़ियों के इंजन्स की बात करूँ तो 998 सीसी का engine जो है वो आपको Venue के अंदर देखने को मिलता है, जो कि एक टर्बोचार्ज पेट्रोल engine है। वहीं पर हम, अ, Brezza की बात करें तो इसके अंदर 1.5 लीटर का पेट्रोल engine आता है, जो कि चौदह सौ बासठ सीसी का है। अभी Venue के अंदर ऑलरेडी एक जो है वो एडवांटेज चला गया है, क्योंकि Venue डीजल में भी आती है और Brezza केवल पेट्रोल में आती है। अगर पावर फिगर्स की बात करूँ तो 118.35 bhp की पावर 6000 आरपीएम पे आपको Venue का engine निकाल करके देगा और 103.26 bhp की पावर 6000 आरपीएम पे आपको Brezza का engine निकाल करके देगा। एक सौ बहत्तर एनएम का टॉर्क 1500 से लेकर के 4000 आरपीएम पे आपको Venue का engine देगा और 138 एनएम का टॉर्क 4400 आरपीएम पे Brezza का engine निकाल करके देगा। तो यहाँ पर क्लियरली जो है वो टर्बोचार्ज engine होने की वजह से पावर फिगर्स यहाँ पर स्लाइटली अप हो गए हैं Venue के, और Brezza का एक नेचुरली एस्पिरेटेड, अ, नॉर्मल engine है तो उसके पावर फिगर्स थोड़े से कम हैं। जहां पर दोनों गाड़ियां ऑटोमेटिक गियर बॉक्सेस के साथ आती हैं, फर्क इसका जो है वो जिस टाइप का ऑटोमेटिक यूज किया गया है वहां पर आता है, क्योंकि Venue के अंदर 7 स्पीड डीसीटी ट्रांसमिशन आता है, Brezza के अंदर 4 स्पीड टॉर्क कन्वर्टर आता है। तो यहाँ पर चलाने का जो फील है उसके अंदर ज़मीन आसमान का फर्क आ जाता है। DCT transmissions are known for being very quick and crisp. वहीं पर टॉर्क कन्वर्टर की बात करें तो ये बहुत आराम से पेस पकड़ता है और आराम से ही चलता है। तो यहाँ पर अगर आपको कोई ऐसी गाड़ी चाहिए जो कि फन टू ड्राइव हो, जो कि एक्सेलरेशन बहुत बढ़िया तरीके के प्रोवाइड कर सके, तो आई थिंक Brezza आपके लिए उतनी ज़्यादा शानदार गाड़ी नहीं हो पाएगी।
Venue का जो सेवन स्पीड डीसीटी है वो फिर आपके लिए ज़्यादा काम की चीज़ है। बात करें अगर क्लेम फ्यूल इकोनॉमी की तो उसके अंदर भी ज़्यादा फ़र्क नहीं है। 18.25 की फ्यूल इकोनॉमी जो है वो Venue की तरफ से क्लेम की गई है और 18.76 की फ्यूल इकोनॉमी जो है वो brezza की तरफ से क्लेम की गई है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी में हल्का सा फ़र्क है, जहां पर Venue के अंदर 45 लीटर का फ्यूल टैंक आता है, 45 लीटर्स, वहीं पर brezza के अंदर 48 लीटर्स यानी कि 48 लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिल जाता है। दोनों गाड़ियों में इलेक्ट्रिक पावर स्टीयरिंग आता है जो कि टिल्ट एडजस्टमेंट के साथ आता है, लेकिन इसके अंदर कोई भी टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट का फीचर नहीं दिया गया है। दोनों गाड़ियों में फ्रंट में डिस्क ब्रेक, रियर में ड्रम ब्रेक्स आ जाते हैं और इत्तेफाक से दोनों गाड़ियों के जो टायर सेक्शंस है वो बिल्कुल सेम है। 215/60 के आर सिक्सटीन टायर्स दोनों गाड़ियों में आते हैं जो कि ट्यूबलेस रेडियल टाइप के हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर दोनों गाड़ियों के dimensions की, तो लेंथ वाइज दोनों गाड़ियाँ बिल्कुल सेम है। थ्री नाइन नाइन फाइव मिलीमीटर्स यानी कि उनतालीस सौ पचानवे मिलीमीटर की ओवरऑल लेंथ दोनों गाड़ियों की दिखती है, लेकिन विड्थ में फ़र्क आता है। 1770 मिलीमीटर की विड्थ आपको Venue की मिलती है, वहीं पर brezza के अंदर 1790 मिलीमीटर की मिलती है। तो यहाँ पर पूरे पूरे 20 मिलीमीटर से विड्थ जो है वो brezza के अंदर आपको ज़्यादा मिल जाती है। तो इसका सीधा सीधा मतलब ये है कि शोल्डर रूम वगैरह आपको अच्छा मिल जाएगा थोड़ा सा। व्हील बेस लेकिन दोनों गाड़ियों का बिल्कुल सेम है, 2500 मिलीमीटर का व्हील बेस दोनों ही गाड़ियों में आपको देखने को मिल जाता है। अब बात करें दोस्तों अगर बूट space की, तो यहाँ पर brezza फिर से मार खा जाती है। वो इस वजह से मैं कह रहा हूँ क्योंकि brezza के अंदर केवल 328 लीटर की बूट space आ रही है, Venue के अंदर 350 लीटर की बूट space आ रही है। और तो और अगर आप देखा जाए तो Venue की और brezza की लेंथ बिल्कुल सेम है, दोनों गाड़ियों का व्हील बेस बिल्कुल सेम है। और तो और यहाँ पर Venue तो थोड़ी सी संकरी भी है brezza के मुकाबले, फिर भी Venue के अंदर ज़्यादा बूट space मिल रही है, brezza के अंदर कम मिल रही है। यही चीज़ आप अगर brezza को किया सोनेट के साथ कंपेयर करके देखेंगे तो वो तो बिल्कुल ही सेम है, दोनों गाड़ियों की लेंथ सेम है, दोनों गाड़ियों की विड्थ भी 1790 है, दोनों गाड़ियों का व्हील बेस जो है वो भी 2500 मिलीमीटर का है, फिर भी आपको किया सोनेट के अंदर जो है वो 392 लीटर्स का बूट space मिलता है और brezza के अंदर 328 लीटर का ही मिल पाता है। तो इसके बारे में खैर सुजुकी ने सोचना चाहिए, उनके डिज़ाइनर्स ने सोचना चाहिए कि अगर हमारी गाड़ी बड़ी है तो फिर भी हमारे गाड़ी में बूट space इतना कम क्यों बच रहा है, जबकि हमारे ही dimensions वाली गाड़ियां बना करके दूसरे कार कंपनी जो है वो ज़्यादा बूट space ऑफर कर पा रहे हैं, तो ऐसा क्यों हो पा रहा है, ये उनको ज़रूर सोचना चाहिए। अब बात करें अगर comfort कन्वीनियंस फीचर्स की, तो जो नॉर्मल फीचर होते हैं पावर स्टीयरिंग, पावर विंडोज़, ये सभी में आते हैं, तो उसके बारे में अलग से मेंशन नहीं करेंगे। पावर्ड बूट आपको यहाँ पर मिल जाता है brezza के अंदर। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल दोनों गाड़ियों में मिल जाता है, लेकिन आपको Venue के अंदर जो है वो रिमोटली ट्रंक ओपन करने का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि brezza के अंदर है नहीं। बाकी लो फ्यूल वार्निंग लाइट साथ ही साथ ट्रंक में लाइट, एक्सेसरी के लिए पावर आउटलेट, ये चीज़ें दोनों ही गाड़ियों में आ रही हैं। वैनिटी मिरर भी दोनों गाड़ियों में दिए गए हैं। रियर रीडिंग लैम्प केवल brezza में आ रहे हैं, ये venue के अंदर नहीं है। रियर सीट हेडरेस्ट और वो एडजस्टेबल ये दोनों ही आते हैं दोनों ही गाड़ियों में। बस सेंटर में आर्मरेस्ट जो है वो केवल और केवल आपको brezza में मिलता है, ये Venue में नहीं मिल पाता है। हाइट एडजस्टेबल सीट बेल्ट्स भी केवल brezza में आते हैं, ये Venue में नहीं आते हैं। कप होल्डर्स भी यहाँ पर Venue के अंदर फ्रंट में तो आ जाते हैं लेकिन रियर में नहीं आ पाते हैं। brezza में फ्रंट एंड रियर दोनों में आते हैं। बस brezza के अंदर रियर में एसी वेंट्स नहीं है जो कि Venue के पास है, और ये सुजुकी की बहुत पुरानी बीमारी है, वो छोटी गाड़ियों में कभी भी रियर एसी वेंट्स नहीं देते हैं। सीट लंबा सपोर्ट दोनों गाड़ियों में आ रहा है। मल्टी फंक्शनल स्टीयरिंग व्हील दोनों गाड़ियों में आता है। क्रूज कंट्रोल दोनों गाड़ियों में आता है। दोनों गाड़ियों में पार्किंग सेंसर्स केवल रियर में आते हैं, ये मैं Venue में फ्रंट में भी एक्सपेक्ट कर रहा था लेकिन नहीं आते हैं। खैर, नेविगेशन सिस्टम दोनों गाड़ियों में लगी हुई है। यहाँ पर रियर सीट की बात करें तो Venue के अंदर पूरी बेंच फोल्डिंग टाइप की सीट है और यहाँ पर brezza के अंदर जो है वो सुजुकी के इंजीनियर्स को पता है कि हमारे बूट space कम है, तो इसके अंदर उन्होंने 60-40 स्प्लिट दे दिया है। तो अगर आपको बूट space कम पड़ती है तो फिर आप 60-40 में स्प्लिट करके आप ज़्यादा सामान उसके अंदर डाल सकते हैं। स्मार्ट एक्सेस कार्ड एंट्री दोनों गाड़ियों में मिल जाती है। Engine स्टार्ट स्टॉप बटन दिया गया है, ग्लो बॉक्स कूलिंग भी दोनों गाड़ियों में दिया गया है। बॉटल होल्डर्स दोनों गाड़ियों में फ्रंट एंड रियर डोर्स में मिल जाते हैं। वॉइस कंट्रोल भी दोनों गाड़ियों में आ जाता है। तो दोस्तों Venue के अंदर जो है वो आपको पैडल शिफ्टर्स भी आ जाते हैं, तो जो आपको brezza के अंदर नहीं मिल पाते हैं। यूएसबी चार्जर दोनों गाड़ियों में केवल फ्रंट में दिया गया है, रियर में नहीं है। सेंट्रल कंसोल आर्मरेस्ट जो है वो दोनों ही गाड़ियों में विद स्टोरेज आ जाता है, जो कि आगे आपको ड्राइवर के साइड में देखने को मिलता है। brezza के अंदर लगेज के लिए हुक और नेट भी लगाया गया है, मतलब उसके लिए हुक लगाए गए हैं, नेट और अगर कुछ डोरी वगैरह लगानी है तो वो अपने आप को लगानी पड़ेगी, लेकिन हुक दिए गए हैं। बस Venue के अंदर दो अपने फीचर्स हैं, उसके अंदर बैटरी सेवर है और लेन चेंज इंडिकेटर, ये दो चीज़ें हैं जो कि brezza के अंदर नहीं पाई जाती हैं। अब बात करें अगर यहाँ पर एक्स्ट्रा फीचर्स के मामले में, तो Venue के अंदर आपको एयर प्यूरीफायर मिलता है, वहीं पर brezza के अंदर केवल पोलन फिल्टर मिल पाता है, उसके अंदर कोई एयर फिल्टर नहीं लगाया गया है। अभी दोनों गाड़ियों के ड्राइवर साइड के विंडो की बात करें तो दोनों गाड़ियों के ड्राइवर साइड के विंडो यहाँ पर वन टच फीचर के साथ आते हैं। बात करें अगर interior की तो tachometer, electric multi trip meter दोनों गाड़ियों में आते हैं। दोनों गाड़ियों में केवल फैब्रिक अपहोल्स्ट्री आती है, कोई भी लेदर का ऑप्शन नहीं है। डिजिटल क्लॉक जो है वो भी दोनों गाड़ियों में आ जाता है, डिजिटल ओडोमीटर दोनों गाड़ियों में आ जाता है और दोनों ही गाड़ियों में ड्राइवर साइड की जो सीट है वो हाइट एडजस्टेबल दी गई है, जो कि एक काफ़ी अच्छी बात है। अब बात कर लेते हैं थोड़े से गाड़ी के exterior की, तो दोनों ही गाड़ियों में आपको एलईडी हेडलैम्प्स देखने को मिलते हैं जो कि प्रोजेक्टर के साथ आते हैं। दोनों गाड़ियों में डीआरएल्स भी लगे हुए हैं, दोनों गाड़ियों के टेल लैम्प्स भी एलईडी टाइप के आते हैं। दोनों गाड़ियों में आपको आउटसाइड रियर व्यू मिरर्स जो हैं वो इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल और फोल्डेबल मिल जाते हैं, उनके ऊपर टर्न इंडिकेटर्स मिल जाते हैं। लेकिन बड़ी खामियां जहां पर रह जाती है Venue के अंदर, वो है कि इस गाड़ी में ना तो रेन सेंसिंग वाइपर आते हैं, ना रियर में कोई डीफॉगर है, ना वाइपर है, ना वॉशर है, और ये सारी चीज़ें brezza में आ जाती हैं। बस एक चीज़ मैंने गलती कर दी, यहाँ पर डीफॉगर जो है वो venue में आ रहा है, लेकिन बाकी की जो चीज़ें हैं रेन सेंसिंग वाइपर्स, इसी के साथ साथ रियर वाइपर और रियर वॉशर, ये तीनों चीज़ें venue में नहीं है, ये brezza में आती हैं। Venue के अंदर जो एडिशनल चीज़ आती है वो है सनरूफ। तो मुझे पर्सनली पूछे तो उसका कुछ ज़्यादा यूज़फुल प्रोडक्ट मुझे वो लगता नहीं है, कोई यूज़फुल फीचर नहीं लगता है कि सनरूफ है, हाँ ठीक है, मतलब गाड़ी के अंदर थोड़ी सी धूप वगैरह ज़्यादा आ सकती है, लेकिन उसको खोल करके चलाना ये हमारे जैसे देश में वो पॉसिबल ही नहीं है जहाँ पर इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ती है। तो वो फीचर brezza के अंदर नहीं है, लेकिन Venue के अंदर है। जिन लोगों को पसंद है उनके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। अब बात करें अगर safety फीचर्स की, तो एबीएस दोनों गाड़ियों में आ रहा है, central locking, power door locks दोनों गाड़ियों में आ रहे हैं, चाइल्ड safety लॉक्स भी दोनों गाड़ियों में आ रहे हैं, एंटी थेफ्ट अलार्म दोनों गाड़ियों में आ रहे हैं, और इत्तेफाक से दोनों ही गाड़ियों में केवल दो ही एयरबैग्स आते हैं। तो ये बड़े ताज्जुब की बात है कि Hyundai की ही सिस्टर कंसर्न कंपनी किया वो जो इसी के जैसा सेम प्रोडक्ट बनाती है, लेकिन अलग dimensions और अलग चीज़ों के साथ में किया सोनेट, उसके अंदर छः एयरबैग आते हैं और इसके अंदर केवल दो आते हैं। और खैर Maruti Suzuki से मैं उम्मीद नहीं करता हूँ। बाकी डे नाइट मिरर जो है वो दोनों गाड़ियों में आते हैं, लेकिन brezza के अंदर वो ऑटोमेटिक है, Venue के अंदर वो ऑटोमेटिक नहीं है। बाकी seat belt warning, door ajar warning दोनों गाड़ियों में मिल जाती है। टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम लेकिन brezza के अंदर नहीं है, ये चीज़ आपको केवल Venue के अंदर मिल जाती है। Brezza के अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि एम I D screen में मतलब जिसका ज़्यादा फ़ायदा है नहीं, जैसे कि आउटसाइड टेम्परेचर डिस्प्ले हो जाता है इसके अंदर, बजाय इसके उन्होंने अगर टी पी एम एस दिया हुआ था तो ज़्यादा ये गाड़ी कम्पीट कर सकती थी। व्हीकल स्टेबिलिटी प्रोग्राम भी Venue में आता है, ये brezza में नहीं है। Engine इमोबिलाइजर, क्रैश सेंसर दोनों गाड़ियों में आ रहा है। ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स दोनों गाड़ियों में आते हैं, ईबीडी दोनों गाड़ियों में आता है, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल केवल Venue में आता है, ये brezza में नहीं है। रियर कैमरा दोनों गाड़ियों में आ जाता है और एंटी थेफ्ट डिवाइस जो है वो भी दोनों गाड़ियों में लगे हुए हैं। और यहाँ पर brezza के अंदर ड्राइवर की जो विंडो है वो वन टच फंक्शन के साथ ही एंटी पिंच फीचर के साथ भी आती है। दोनों गाड़ियों में स्पीड अलर्ट आते हैं, वो तो आजकल हर एक गाड़ी में कंपलसरी किया हुआ है। बाकी speed sensing auto door lock दोनों गाड़ियों में हो जाता है। आइसोफिक्स चाइल्ड सीट माउंट्स दोनों गाड़ियों में आ रहे हैं। Pre tensioners and force limiter type के सीट बेल्ट्स भी दोनों गाड़ियों में दिए गए हैं। बस Hyundai के अंदर जो है वो एसओएस इमरजेंसी सिग्नलिंग के लिए डेडिकेटेड बटन और सिस्टम दी गई है जो कि brezza में नहीं है। हिल असिस्ट दोनों गाड़ियों में आता है, लेकिन impact sensing auto door unlock ये फीचर केवल Venue में आता है, ये brezza में नहीं है। अब बात करते हैं यहाँ पर दोनों गाड़ियों के इंफोटेनमेंट स्क्रीन के बारे में। तो दोनों ही गाड़ियों की इंफोटेनमेंट स्क्रीन लगभग एक जितने ही है। Venue के अंदर आठ इंच का है और आपकी जो brezza है उसके अंदर सात इंच का है। दोनों गाड़ियों में आपको ऑडियो सिस्टम जो है वो रिमोटली ऑन ऑफ करने का ऑप्शन मिल जाता है। दोनों ही गाड़ियों में आपको यूएसबी, ऑक्स और ब्लूटूथ कंपैटिबिलिटी मिल जाती है। एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले दोनों गाड़ियों में चल जाता है। दोनों ही गाड़ियों में केवल चार स्पीकर आते हैं, लेकिन Venue के अंदर जो है वो चारों स्पीकर जो है वो अर्किमीज कंपनी के आते हैं। तो दोस्तों ये है पूरा लेखा जोखा। तो आप अगर मुझसे पूछें कि क्या पचास हज़ार रुपये तकरीबन पचास पचपन हज़ार रुपये ज़्यादा दे करके Hyundai Venue खरीदनी चाहिए, तो मैं कहूँगा कि कुछ एक दो फीचर इसके अंदर ज़्यादा हैं, लेकिन प्रैक्टिकलिटी वाइज अगर देखा जाए तो brezza ज़्यादा सेंस बनाती है यहाँ पर इन दोनों गाड़ियों के बीच में। तो आई थिंक कि you should go for Brezza. अगर आपकी प्रायोरिटी प्रैक्टिकलिटी है तो फिर Brezza is the option for you. लेकिन अगर आपको थोड़ी सी ज़्यादा मॉडर्न कार चाहिए, थोड़ी सी अलग दिखने वाली गाड़ी चाहिए जिसके साथ थोड़े से कनेक्टेड कार वाले फीचर वगैरह आते हैं, तो फिर आप Venue के लिए जा सकते हैं। और उस केस में तो मैं आपको आगे चल करके ये भी कहूँगा कि अगर आप Venue का ही सोच रहे हैं तो एक बार फिर आप सोनेट भी चला करके देखिए, क्योंकि थोड़ा बहुत पैसा हो सकता है सोनेट के लिए आपको ज़्यादा देना पड़ेगा, लेकिन Venue के मुकाबले फिर वो और ज़्यादा फीचर आपको मुहैया ज़रूर करा देगी। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए।